हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। USBRL project की अपडेट में आपका स्वागत है। जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए USBRL project एक अजूबे जैसा है, क्योंकि इसके अंदर कई सारी चीज़ें समाई हुई हैं, कई सारे ब्रिजेस हैं और कई सारे स्टेशन टनल्स भी हैं, जिसमें से अगर हम देखें तो bakkal railway station जो कि chenab bridge के पास पड़ता है, ये अपने आप में काफ़ी खूबसूरत रेलवे स्टेशन है। आज की वीडियो में मैं आपको bakkal railway station की अपडेट दिखाने जा रहा हूँ और देखने वाले हैं हम लोग आज की bakkal railway station पे कितना काम हुआ है, कितना बनकर तैयार हुआ है bakkal railway station. तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए आए हैं, रेलवे से जुड़े कंटेंट देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज की अपनी इस अपडेट को। Udhampur Srinagar Baramulla rail link project total 272 kilometre लंबा प्रोजेक्ट है, जिसके अंदर काम katra banihal rail line के अंदर चल रहा था। katra banihal rail line का एक और नया सेक्शन संगलदान रियासी सेक्शन बनकर तैयार हो चुका है। संगलदान रियासी सेक्शन के अंदर आपका जो तीसरा स्टेशन पड़ता है संगलदान से निकलने के बाद, वो आपका bakkal railway station है और bakkal railway station बनकर तैयार हो चुका है। Bakkal railway station northern railway के फिरोजपुर डिवीजन में आता है और ये आपका जम्मू कश्मीर के रियासी डिस्ट्रिक्ट के अंदर पड़ता है। तो चलिए दिखाता हूँ कितना काम हो चुका है bakkal railway station पर। तो देखिए ये है bakkal railway station और मेन बिल्डिंग आप सामने देख सकते हैं। वैसे यहाँ पे आप देखिए जो एमेनिटीज़ हैं वो भी काफ़ी अच्छी प्रोवाइड की जा रही हैं। मेजर माइनर सभी इक्विपमेंट्स इंस्टॉल हो चुके हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए ये है आपका टिकट काउंटर, यहाँ से आप अपनी टिकट्स ले सकते हैं और अपनी यात्रा को मंगलमय बना सकते हैं। ये है आपका अनाउंसमेंट सिस्टम जो कि bakkal railway station के प्लेटफॉर्म्स पे इंस्टॉल किया गया है। ये है आपका प्लेटफॉर्म नंबर वन जो कि तैयार हो चुका है। शेड भी यहाँ पे अब इंस्टॉल कर दी गई है और यहाँ पे आप देखिए जो ट्रैक्स हैं, जो इलेक्ट्रिफिकेशन हैं वो भी कंप्लीट कर लिया गया है। यहाँ पे आप देखिए ये bakkal railway station का प्लेटफॉर्म नंबर वन है, जिसके ऊपर जो आपकी रूफ लगाने का काम है वो कर लिया गया है। और इस साइड आप देखेंगे फुट ओवर ब्रिज जो है आपका वो बनकर तैयार हो चुका है। इसके आगे आप बढ़ेंगे तो आपको देखने में मिलेगा कि यहाँ पे bakkal railway station पर दो प्लेटफॉर्म्स हैं और दोनों ही प्लेटफॉर्म्स अब तैयार हैं, फिनिशिंग कर ली गई है। और bakkal railway station का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो प्लेटफॉर्म है ना उसके ऊपर लाइनिंग का काम भी कर लिया गया है, यानी जो येलो कलर की स्ट्रिप्स हैं वो यहाँ पे अभी बना दी गई हैं। और bakkal railway station की अम्यूनिटीज़ की बात करूं तो बैठने के लिए आपको यहाँ पे जो आपकी चेयर्स वगैरह हैं वो मिल जाएंगी। संगलदान रियासी सेक्शन को कुछ ही दिनों में ओपन कर दिया जाएगा, जिसके लिए bakkal railway station पे खास तौर पे जो यहाँ पे crs की टीम है, कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी के इंस्पेक्शन की, उन्होंने यहाँ पे खास तौर पे इंस्पेक्शन किया है। bakkal railway station पे हर तरीके के साइनेज बोर्ड्स वगैरह जो है वो इंस्टॉल हो चुके हैं, फिनिशिंग का काम हो चुका है और काफ़ी स्पीड में यहाँ पे जो ट्रायल्स वगैरह थे वो भी कंडक्ट कर लिए गए हैं। bakkal railway station का यहाँ पे आप देख सकते हैं नज़ारा कितना बेहतरीन है और साथ ही में यहाँ पे पड़ने वाली जो टनल्स हैं उनके अंदर भी काम कंप्लीट हो चुका है। ये आपकी टी थर्टी सिक्स टनल है जो कि नॉर्थन रेलवे की है। यहाँ पे आप देखिए इसके अंदर track laying, electrification, rigid overhead catenary system install हो चुका है। दूसरी तरफ आप bakkal railway station का यार्ड देख सकते हैं, ये आउटर का एरिया है। अब मैंने आपको दिखा दिया bakkal railway station एक नज़र में कैसा दिखाई देता है।
देखिए, फिलहाल bakkal railway station तैयार हो चुका है और bakkal railway station पे आपको छोटी बड़ी सभी चीज़ों की तरीके की आपको एमिनिटीज़ और इक्विपमेंट्स जो यहाँ पे लगी होती हैं रेलवे स्टेशन पर वो लग चुकी हैं। लाइटनिंग का काम भी हो चुका है। वैसे तो bakkal railway station का स्टेशन कोड फिलहाल बी ए डबल के बताया जा रहा है और अगर आपको यहाँ से रियासी जाना है तो रियासी सिक्स किलोमीटर अवे है, दुग्गा यहाँ से इलेवन किलोमीटर, सावलकोट बक्कल से twenty five kilometre, Shri Mata Vaishno Devi Katra twenty five kilometre away है और कुछ ही दिनों में ये ओवरऑल USBRL project का katra banihal सेक्शन ओपन हो जाएगा। फिलहाल काम काफ़ी तेजी से किया जा रहा है और उम्मीद करता हूं कि ये bakkal railway station भी आपको समझ में आया होगा और अच्छा लगा होगा। देखिए, इसकी खासियत क्या है कि यहाँ पे जो bakkal railway station आपका पड़ रहा है ना, ये bakkal railway station आपका chenab bridge के बगल में पड़ता है। ऑलमोस्ट यहाँ पे आपको जो chenab bridge देखने को मिलेगा वो इस bakkal railway station के निकलते ही बाद देखने को मिलेगा और कई सारे लोग यहाँ पे अपनी ट्रेन को डिबोर्ड करेंगे chenab bridge को विजिट करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आपके कुछ डाउट या क्वेरीज हो तो वो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। बाकी मैं आज की इस वीडियो में इतना ही रखता हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर कर दीजिए। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। मैं आज की वीडियो में इतना ही रखता हूँ। मिलता हूँ आपसे बहुत जल्द किसी और नई अपडेट के साथ। जब तक के लिए रखिएगा आप लोग अपना ख्याल। Hope to see you again. Bye bye guys.